नमस्कार, मैं हूँ सुप्रिया से। शुरुआत करते हैं दिल्ली के 10 बड़ी खबरों की। कोरोना वायरस के बढ़ते मामलों के मद्देनजर दिल्ली में लगाया गया Weekend curfew फिलहाल नहीं हटेगा। Weekend curfew हटाने के केजरीवाल सरकार के प्रस्ताव से उपराज्यपाल अनिल बैजल सहमत नहीं। उपराज्यपाल दफ्तर के मुताबिक Weekend curfew हटाने और बाजार से ऑड इवन व्यवस्था खत्म करने का फैसला कोरोना के हालात और सुधरने पर लिया जाएगा। हालांकि दिल्ली के उपराज्यपाल ने निजी दफ्तरों को 50% क्षमता के साथ चलाने की मंजूरी दे दी है। मुख्यमंत्री केजरीवाल ने उपराज्यपाल अनिल बैजल को प्रस्ताव भेजा था कि दिल्ली से Weekend curfew हटाया जाए, साथ ही निजी दफ्तर 50% क्षमता के साथ चलने की अनुमति दी जाए और बाजारों से ऑड इवन हटाया जाए। बताया जा रहा है कि दिल्ली में कोरोना के घटते मामलों के मद्देनजर मुख्यमंत्री केजरीवाल ने प्रस्ताव को मंजूरी दी थी, लेकिन LG ने प्रस्ताव को खारिज कर दिया। राजधानी में Weekend curfew को खत्म करने की मंजूरी नहीं मिलने के बाद पेरेंट्स के मन में सवाल उठ रहा है कि राजधानी में स्कूल कब से खुलेंगे। इसके अलावा लोगों के मन में ये सवाल भी है कि बच्चों के फाइनल एग्जाम स्कूल में ही होंगे या नहीं। मिली जानकारी के अनुसार जनवरी में स्कूल खुलने की कोई संभावना नहीं है। इससे संबंधित प्रस्ताव भी LG को नहीं भेजा गया है। बात करें महाराष्ट्र में कोविड के मामलों में गिरावट और पीक गुजर जाने के अटकलों के बीच महाराष्ट्र स्कूल ने स्कूलों को खोलने का बड़ा फैसला लिया है। हालांकि दिल्ली में अभी ऑनलाइन ही पढ़ाई चल रही है। कोरोना के मामले कम होने के बीच राजधानी के स्कूलों को उम्मीद है कि नौवीं से बारहवीं तक के स्टूडेंट्स के एग्जाम ऑफलाइन लिए जा सकेंगे। स्कूलों का कहना है कि अगर सरकार पाबंदियों में ढील देती है तो वो फरवरी से नौवीं से ग्यारहवीं क्लास के स्टूडेंट्स को धीरे-धीरे स्कूलों में बुला सकते हैं। देश की राजधानी दिल्ली में पिछले 24 घंटों में उनसठ हजार से ज़्यादा टेस्ट करने के बाद दस हज़ार सात सौ छप्पन नए कोरोना मामले सामने आए और पॉजिटिविटी रेट अठारह दशमलव शून्य चार प्रतिशत दर्ज की गई। ये राहत की बात है कि नए मामले और पॉजिटिविटी रेट दोनों में गिरावट आई है। पिछले 24 घंटों में 38 मरीजों की मौत कोरोना संक्रमण के कारण हुई है। दिल्ली में इस समय सक्रिय कोरोना मरीजों की संख्या इकसठ हजार नौ सौ चौवन है। इनमें से होम आइसोलेशन में अड़तालीस हजार तीन सौ छप्पन मरीज हैं। वहीं दिल्ली सरकार ने कोरोना टेस्ट के दाम घटाने की घोषणा की है, जिससे दिल्लीवासियों को कुछ राहत जरूर मिलेगी। दरअसल आम आदमी पार्टी की दिल्ली सरकार ने आरटीपीसीआर और रैपिड एंटीजन टेस्ट के रेट घटाने के आदेश दिए हैं। प्राइवेट लैब या हॉस्पिटल में आरटीपीसीआर टेस्ट का रेट तीन सौ रुपये किया गया है, जबकि पहले इसका दाम पाँच सौ था। प्राइवेट लैब या हॉस्पिटल द्वारा आरटीपीसीआर के होम कलेक्शन का रेट पाँच सौ रुपये निर्धारित किया गया है, जो कि पहले सात सौ था। वहीं रैपिड एंटीजन डिटेक्शन टेस्ट का रेट सौ रुपये निर्धारित किया गया है, जिसके लिए पहले तीन सौ रुपये चुकाने होते थे।
दिल्ली देश के सबसे प्रदूषित शहरों में से एक है और दिल्ली सरकार आए दिन दिल्लीवासियों को साफ हवा देने की कोशिश में लगी रहती है। अरविंद केजरीवाल सरकार दिल्ली में इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को बढ़ावा दे रही है। ऐसे में बीते दिनों इलेक्ट्रिक बस शुरू करने के बाद सरकार ने अब इलेक्ट्रिक व्हीकल्स यानी इलेक्ट्रिक कार, स्कूटर, मोटरसाइकिल समेत अन्य यातायात साधनों से जुड़ी जानकारी के लिए खास web portal E V dot Delhi dot G O V dot I N शुरू किया है, जिस पर ई वाहनों से जुड़ी हर जानकारी लोगों को बस एक क्लिक पर मिल जाएगी। आप इलेक्ट्रिक व्हीकल से जुड़ी जानकारी जैसे कि आसपास इलेक्ट्रिक चार्जिंग स्टेशन कहाँ है और इसमें कौन-कौन सी खूबियाँ हैं, ईवी के कौन-कौन से मॉडल दिल्ली के मार्केट में उपलब्ध हैं या और भी बहुत से ज़रूरी इन्फॉर्मेशन हासिल करना चाहते हैं तो आप दिल्ली सरकार के डेडिकेटेड ईवी पोर्टल को अपने मोबाइल या लैपटॉप समेत अन्य माध्यमों पर देख सकते हैं। इससे फ़ायदा ये होगा कि आपको एक ही जगह सारी जानकारी मिल जाएगी और आपको बार-बार किसी से पूछना नहीं पड़ेगा। दरअसल प्रदूषण के स्तर को कम करने पर दिल्ली सरकार का फोकस है कि वो लोगों की निर्भरता पेट्रोल और डीजल वाहनों पर कम करके सीएनजी और इलेक्ट्रिक वाहनों की तरफ करे, ताकि लोगों के पैसे भी बचे और पर्यावरण को भी स्वच्छ रखा जा सके। उपराज्यपाल अनिल बैजल ने दिल्ली में आम आदमी पार्टी सरकार के उस प्रस्ताव को ठुकरा दिया है जिसमें शनिवार और रविवार को लगाने वाले Weekend curfew को खत्म करने की बात कही गई थी। ऐसे में शुक्रवार रात 10 बजे से सोमवार सुबह 5 बजे तक लगने वाला 55 घंटे का Weekend curfew होगा। दिल्ली आपदा प्रबंधन प्राधिकरण के आदेश के अनुसार लोगों को बिना वजह घर से निकलने की मनाही है। अगर किसी ने आदेश का उल्लंघन किया तो घर से निकलने पर दो हजार रुपये का जुर्माना लगाया जाएगा। आवश्यक सेवाओं को छोड़कर शनिवार और रविवार को दुकानें और बाजार बंद रहेंगे। दिल्ली में फिलहाल दफ्तर, स्कूल आदि बंद हैं, जिन्हें खोलने की इजाजत नहीं होगी। Weekend curfew के दौरान शनिवार और रविवार को दुकानें आदि खोलने पर महामारी एक्ट के तहत एफआईआर दर्ज की जाएगी। इसके अलावा जुर्माना लगाने के साथ लाइसेंस तक रद्द करने का प्रावधान है। शादी समारोह समेत अन्य जरूरी आयोजनों में 20 मेहमान ही शामिल हो सकेंगे। वहीं Weekend curfew के दौरान शनिवार और रविवार को दो दिन दिल्ली एनसीआर के मेट्रो कॉरिडोर पर ट्रेनें 15 से 20 मिनट के अंतराल पर मिलेंगी। दिल्ली ट्रैफिक पुलिस ने गणतंत्र दिवस परेड के लिए 23 जनवरी को फुल ड्रेस रिहर्सल के सुचारू संचालन के लिए व्यवस्थाओं और प्रतिबंधों को लेकर शुक्रवार को एक एडवाइजरी जारी की है। परेड का रिहर्सल रविवार को सुबह नौ बजकर पचास मिनट पर शुरू होगा और परेड विजय चौक से शुरू होकर नेशनल स्टेडियम तक जाएगी। परेड के सुचारू रूप से संचालन के लिए राजपथ पर विजय चौक से इंडिया गेट तक शनिवार शाम छह बजे से रविवार को परेड समाप्त होने तक यातायात की अनुमति नहीं होगी। संयुक्त पुलिस आयुक्त ट्रैफिक विवेक किशोर ने कहा, रफी मार्ग जनपद मानसिंह रोड पर शनिवार रात 11 बजे से परेड समाप्त होने तक यातायात की अनुमति नहीं होगी। सी हेक्सागन इंडिया गेट रविवार सुबह नौ बजकर पंद्रह मिनट तक राष्ट्रीय स्टेडियम में पूरी परेड और झांकी के प्रवेश करने तक यातायात के लिए बंद रहेगा। एडवाइजरी में यात्रियों को सुबह नौ बजे से दोपहर साढ़े बारह बजे तक परेड के मार्ग से बचने की सलाह दी गई है। वहीं कमला मार्केट, दिल्ली सचिवालय, आईजी स्टेडियम, प्रगति मैदान, भैरव रोड या हनुमान मंदिर, यमुना बाजार के आसपास पार्क स्ट्रीट, उद्यान मार्ग, Arambagh road, Paharganj, Mori gate, ISBT Kashmiri gate, ISBT Sarai Kale Khan और तीस हजारी अदालत के आसपास सिटी बस सेवाओं की आवाजाही बंद रहेगी।
राजधानी दिल्ली में 23 जनवरी को होने वाली फुल ड्रेस रिहर्सल परेड तथा 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस परेड के मौके पर दिल्ली से आने जाने वाली कई ट्रेनों के मार्ग में बदलाव किया गया है। साथ ही इस दौरान कई ट्रेनों को रोक कर चलाया जाएगा। रेलवे ने एक बयान में ये जानकारी दी। New Delhi Ghaziabad mail express special और बरेली नई दिल्ली इंटरसिटी एक्सप्रेस को तेईस जनवरी और 26 जनवरी को बारास्ता नई दिल्ली जंक्शन दिल्ली शाहदरा साहिबाबाद होकर चलाया जाएगा। रेलवे ने बताया कि 23 और 26 जनवरी को परेड के दौरान अमृतसर सहरसा गरीब रथ, नई दिल्ली डिब्रूगढ़ टाउन राजधानी एक्सप्रेस, नई दिल्ली डिब्रूगढ़ टाउन राजधानी एक्सप्रेस, जम्मू तवी पुणे झेलम एक्सप्रेस, नई दिल्ली बनारस काशी विश्वनाथ एक्सप्रेस, डिब्रूगढ़ टाउन नई दिल्ली राजधानी एक्सप्रेस और सियालदा नई दिल्ली राजधानी को मार्ग में रोककर चलाया जाएगा। आवश्यकता अनुसार परेड आयोजन के दौरान इन ट्रेनों के रूट में बदलाव भी किया जाएगा। दिल्ली में सत्तारूढ़ आम आदमी पार्टी के विधायक विशेष रवि ने बीजेपी शासित दिल्ली नगर निगम पर स्कूल के लिए आवंटित करोड़ों रुपए के मूल्य की जमीन को औने पौने दाम में प्राइवेट बिल्डर्स और भू माफियाओं को बेचने का आरोप लगाया है। उनका कहना है कि बीजेपी आगामी निगम चुनाव में हार को लेकर डरी हुई है, इसलिए वो इस तरह से कदम उठा रही है। उन्होंने कहा, भाजपा शासित एमसीडी स्कूलों की जमीन बेचकर करोड़ों रुपए का भ्रष्टाचार करने की तैयारी में है। मेरे पास एमसीडी के टेंडर की कॉपी है, उसमें चार जगहों पर पार्किंग बनाने की तैयारी है। इतना ही नहीं, स्कूल के लिए आवंटित लगभग 6000 वर्ग मीटर की जमीन से 3000 वर्ग मीटर भूमि छीनकर उसकी योजना इस पर मल्टी लेवल पार्किंग बनाने की भी है। दिल्ली सरकार के परिवहन विभाग ने कोविड संक्रमण की वजह से लर्निंग लाइसेंस की वैधता 31 मार्च 2022 तक बढ़ा दी है। परिवहन विभाग ने उन लर्निंग लाइसेंस की वैधता बढ़ा दी है जिनकी वैधता 1 फरवरी 2020 से 31 जनवरी 2022 के बीच खत्म हो गई है। आदेश के अनुसार फिलहाल ये जानकारी मिल रही है कि कई लर्निंग लाइसेंस वालों को अभी भी ऑनलाइन अपॉइंटमेंट नहीं मिल पाई है। टेस्ट स्लॉट्स के मुकाबले आवेदकों की संख्या बहुत ज़्यादा है। ऐसे में 1 फरवरी 2020 से लेकर 31 जनवरी 2022 तक जारी किए गए लर्निंग लाइसेंस की वैधता 31 मार्च 2022 तक के लिए बढ़ा दी गई है। पिछले एक हफ्ते से भी अधिक समय से दिल्ली, यूपी, हरियाणा और पंजाब समेत उत्तर भारत के करोड़ों लोग सर्दी का सितम झेल रहे हैं। ये सिलसिला अगले हफ्ते भी जारी रहेगा। इस बीच मौसम विभाग के मुताबिक शुक्रवार और शनिवार को होने वाली बारिश के बाद राजधानी दिल्ली और एनसीआर के इलाकों में एक बार फिर ठंड बढ़ सकती है। इसके बाद पूरे जनवरी में ठंड लोगों को परेशान करेगी। जनवरी के अंतिम दिनों और फरवरी के पहले हफ्ते में ही ठंड से राहत मिलने के आसार हैं। बारिश के मद्देनजर शनिवार के लिए भी मौसम विभाग ने येलो अलर्ट जारी किया है। इस बारिश से दोबारा ठिठुरन बढ़ने की संभावना है और अगले कुछ दिनों तक ठंड परेशान करेगी। आप देख रहे थे दिल्ली की दस बड़ी खबरें। हमारी बाकी खबरों के अपडेट्स पाने के लिए चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए। नमस्कार।